हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sarata, हमारा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, जो घर का टैंक होता है, वाटर टैंक होता है, वाटर टैंक को पानी भरा हुआ है और उसका जो वॉल है बंद करने के लिए कोई वॉल ख़राब है, जिसके वजह से उसका जो हैंडल बल्ब का जो बॉल है वो बॉल ऑलरेडी रस्ट हो चुका है, जिसके वजह से बंद करने के बाद वो पानी बंद नहीं हो रहा है और उसको हमको रिप्लेस करना है। फ्रेंड्स, वो RCC tank है और उसमें 4 सप्लाई है, 4 आउटलेट दिया गया और 4 आउटलेट में 4 हैंडल बल्ब लगा हुआ है, वो भी GI line है और ब्रास का हैंडल बल्ब लगा हुआ है। फ्रेंड्स, उसका बल्ब रस्ट होने के बाद बंद ही नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से हमको अभी CPVC में कन्वर्ट करके वो लाइन को हमको चेंज करना है और वो जो 4 बल्ब है उसको भी चेंज करना है। फ्रेंड्स, कैसे चेंज करते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स, टैंक भरा हुआ है, रनिंग लाइन में कैसे चेंज करते हैं इस वीडियो में मैं आपको दिखाता हूं। फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँगा पहले आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। कि ये है RCC tank है, ये सिंटेक्स नहीं है लेकिन ये RCC है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आउटलेट ऑलरेडी यहाँ पे दिया गया है, 4 आउटलेट का पॉइंट है, इसका एयर पाइप है और ये जो 4 पॉइंट का जो ये GI pipe है, ये CPVC नहीं है, GI pipe है और ये 4 वॉल यहाँ पे लगा हुआ है। फ्रेंड्स, ये ब्रास का वॉल है, ये बहुत दिन पुराना हो चुका है, जिसके वजह से इसका जो वॉल का अंदर जो बल्ब आता है वो बल्ब ऑलरेडी रस्ट हो चुका है, जिसके वजह से कोई भी इमरजेंसी में हम पानी बंद करने के लिए कोशिश करें तो ये पानी बंद नहीं होता है। वॉल बंद करने के बाद पानी चलता रहता है, क्योंकि वो बल्ब अंदर जो घूमता है पानी को बंद करता है वो ऑलरेडी खा गया है। अब इसको हम चेंज करेंगे। फ्रेंड्स, अभी ये यहाँ पे यूनियन दिया है क्योंकि हमको जब CPVC बनाना है फिर भी यहाँ पे यूनियन देना ही है, इसलिए हमको यहाँ से खोलना है। और फ्रेंड्स, जो ये टी लगा है यहाँ पे, टी का जो आउटलेट है वहाँ से हमको खोल के ये जो लाइन है हमको चेंज करना पड़ेगा। इतना ही टी से यूनियन तक उतना चेंज करके हम ये वाल को चेंज करेंगे। कैसे चेंज करते हैं और कैसे उसको खोल के फिटिंग करते हैं मैं आपको इस वीडियो में दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, इसी तरह का जब भी कभी पुराना वाल को आपको चेंज करने का रीजन ऑप्शन आया तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, देखिए अगर हम इसको यूनियन को थोड़ा हथौड़ा में मारे तो थोड़ा लूज होता है, फिर हम रेंच में खोल सकते हैं, पर ये बहुत दिन घट हो गया है और मारने के बाद भी खोल सकता है, लेकिन हमको मारना नहीं, क्योंकि फ्रेंड्स देखिए ये पाइप नीचे अंडरग्राउंड में गया है स्लैब का अंदर। अगर हम इसको ज़्यादा कुछ मार दिया, इसका अंदर जो रस्ट भरा है वो सभी नीचे उतर जाएगा। इसलिए फ्रेंड्स इसी सिचुएशन में क्या करना है, अगर हॉरिजॉन्टल में पाइप होगा तो आपको मार सकते हैं। ये वर्टिकल का है, वर्टिकल कभी भी ऐसा पोजीशन में आया तो आपको मारना नहीं है, क्योंकि आप जब भी आप इसको पाइप को मारोगे इसका अंदर जो भी रस्ट भरा है सभी नीचे जाके पाइप को ब्लॉक कर देगा। इसलिए क्या करना है, आपको कट कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, पहले आपको क्या करें, इसको खोलने के लिए पहले यहाँ पे वॉल से ऊपर से यहाँ पे पाइप को कट कर देना है। कट करने के बाद फिर ये पीस को आराम से रेंच से खोल सकते हो और वो पीस को भी खोल सकते हो। चलिए मैं खोलता हूँ पहले।
फ्रेंड्स देखिए ये जो लेंथ है अभी ऑलरेडी यहाँ पे वॉल है। अगर हमको यहाँ पे वॉल रखना है, क्योंकि सेम जगह पे रखे तो दिक्कत होता है, थोड़ा सा हाइट में रखना है। पहले इसका मेजरमेंट ले लेना है टी से, टी का पास में से। ये देखिए टी का पास में से जितना वहाँ पुश होगा एम्प्टी लगेगा, तो मिनिमम यहाँ तक आपको मेजरमेंट लेना है। यहाँ मेजरमेंट लेने के बाद फिर आपको पाइप कट करके पहले बनाना है। पहले सेम पाइप इसको कट करना है। और उसके लिए क्या है देखिए फ्रेंड्स, एक वाल लगेगा और एक MA bit लगेगा। देखिए ये FA bit का पैकेट है, ऑलरेडी मैंने लिया था। ये FA bit है, आपको MA bit लगाना है। एक ऑलरेडी मैंने टेफलन दिया हुआ है, पहले इसको पुश कर देना है। ऑलरेडी दो तरफ से इसको सॉल्वेंट लगा के इस तरह MA bit को पहले पुश कर देना है और वाल को लगाना है। फ्रेंड्स वाल को कैसे फिटिंग करना है ऑलरेडी मैंने वीडियो बना हुआ आई बटन में दे दूंगा। वाल को एक ही तरफ लगाना है और एक तरफ जस्ट हल्का सा लगाना है, देखिए। और वाल को कभी भी पुश करना है तो इसी तरह का पुश करना है। देखिए अब ये पुश हो गया, ये अभी रेडी है। टेफलन टेप लगा के इसी तरह का रेडी करके रखना है। फिर आपको उसको पाइप को कट करना है। फिर आपको ये जो पाइप का जॉइंट है यहाँ से कट करना है, क्योंकि जब हम कट करेंगे तो पानी आना चालू हो जाएगा, इसलिए उसको तुरंत कट करके फिर आपको तुरंत खोलना है, ये पाइप को खोलना है और उसके साथ इसको लगाना है। देखिए फ्रेंड्स ये पानी आना चालू हो जाएगा, फिर इसको हम कट करके खोल के इसको फिटिंग करते हैं। इसी तरह का कट कर देना है। थोड़ा सा पानी वेस्ट होगा क्योंकि ये रनिंग लाइन है, टैंक का लाइन है, तो पानी वेस्ट होना ही है। और इस तरह का खोल देना पहले। उसको खोलने के बाद फिर हमने जो ये बना के रखा है पहले से ही, देखिए फ्रेंड्स ये MT का टेफलन टेप दिया है ऑलरेडी और इसमें वाल ऑलरेडी डाल दिया। पहले हमको MT को टाइट कर देंगे वहाँ पे और वाल को बंद कर देंगे, जिसकी वजह से पानी बंद हो जाएगा। अब ये देखिए ये पाइप पूरा खुल चुका है, अभी वहाँ से पानी गिरेगा। फिर हमको तुरंत क्या करें, ऐसी तरह का करके रखना है जिसकी वजह से उसको निकलते ही इसको टाइट करना है। थोड़ा सा टाइट करके वाल को बंद कर देना है। अब बंद हो गया पानी। इसी तरह का टाइट कर देना है पहले, उसके बाद इसको खोलना है। ये जो यूनियन लगा है यहाँ, यूनियन से खोलने के बाद हमको इधर एक FA bit मारना है, फीमेल थ्रेड अडेप्टर CPVC का यहाँ मारने के बाद फिर यूनियन देंगे, फिर उसके बाद कनेक्ट कर देंगे। चलिए मैं कनेक्ट होने के बाद दिखाता हूँ। फ्रेंड्स देखिए चारों को ऑलरेडी मैंने ऊपर से कट करके अभी यहाँ पे वॉल लगा दिया। अभी चारों को ऑलरेडी फिटिंग हो चुका है।
देखिए फ्रेंड्स, पहले ऐसे ही कर देना है। आगे आपका पानी पहले बंद हो गया, अभी वाल बंद कर दिए। अभी देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने अभी खोल दिया हूँ, इधर FEBT लगा के इसको कनेक्ट करेंगे और ये तीनों को ऐसे खोलना पड़ेगा। फ्रेंड्स, कभी भी हथौड़ा में मार के खोलने की कोशिश नहीं करना, क्योंकि जितना डस्ट है सभी नीचे चला जाएगा। चलिए मैं इसको खोल के एक एक के इसको फिटिंग कर। फ्रेंड्स, ये वाल के बाद है, फिर आपको यूनियन देना है, उसके बाद यहाँ FABT मार के फिर हम कनेक्ट कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये अभी फिटिंग हो चुका है और इसी तरह का फिटिंग हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, कभी भी आप देखिए, अभी यहाँ पे क्या है, मेरे पास से FABT 2 ही था, मैं दो तरफ में लगाया हूँ और ये MT 2 था एक्स्ट्रा, फिर मैंने क्या किया GI 2 colour लेके MT लगा दिया। फ्रेंड्स, इसी तरह का आप फिटिंग कर सकते हैं। देखिए चालू लाइन में, क्योंकि टैंक का पास तो कोई वाल नहीं है, या तो टैंक खाली करना पड़ेगा तभी जाके काम कर सकते हैं, लेकिन रनिंग लाइन में आप इसी तरह का कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और लाइक तो फ्रेंड्स एक ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही है।